Hello dosto mera name है अंकित और तिलक लगा के स्वागत करता हूं आपका Mechanical Guru यूट्यूब चैनल पर। बहुत अच्छी खबर आ रही है भाई लोग, Madhya Pradesh power generation company limited MPPGCL की तरफ से यहाँ पे JUNIOR ENGINEER की पोस्ट, JUNIOR ENGINEER की पोस्ट निकली है, जिसके लिए BE BTech DIPLOMA हर कोई अप्लाई कर सकता है। इसके अलावा भाई लोग अगर आप फाइनल ईयर में अपने रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, आपका बैक लगा था भैया उसका रिजल्ट नहीं आया है, वेट कर रहे हैं आप अपने रिजल्ट का, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। बहुत अच्छी बात है ये। डिटेल में हम इसी के नोटिफिकेशन के बारे में बात करेंगे, भैया क्या है खास, क्या खास नहीं है। BE BTech वाले तो अप्लाई कर ही सकते हैं, DIPLOMA वालों के साथ साथ डोमिसाइल एमपी का अगर आपके पास नहीं है, अगर आप मध्य प्रदेश में नहीं रहते हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, all over india से आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप मध्य प्रदेश में हैं तो आपको फायदा तो मिलने ही वाला है। इसके अलावा वुमेन कैंडिडेट्स के लिए अलग से भी reservation, कुछ सीट्स के लिए अलग से भी उनको प्रायोरिटी मिलेगी। डिटेल में हम इसी के नोटिफिकेशन के बारे में बात करते हैं, क्या है खास, क्या खास नहीं है, कौन कौन सी ब्रांचेस eligible है, कब से फॉर्म शुरू होगा, एग्जाम के सेंटर क्या क्या मिलने वाले हैं, हर चीज बताता हूँ। बस आपको आखिरी तक बने रहना पड़ेगा मेरे साथ। मेरा नाम है अंकित, आप देख रहे हैं Mechanical Guru. चलिए करते हैं इस video को शुरू। तो भाई लोग जैसा मैंने बताया, MP POWER GENERATION COMPANY की तरफ से नोटिफिकेशन आया है, JUNIOR ENGINEER की पोस्ट निकली हुई है, परमानेंट सरकारी नौकरी है, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर ये जॉब नहीं है, परमानेंट नौकरी है। अगर आप एमपी के बाहर रहते हैं, आपके पास एमपी का डोमिसाइल नहीं है, आप all over india से अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन reservation के लिए सिर्फ एमपी के बंदे ही eligible है, एससी एसटी ओबीसी वाले एमपी के eligible। इसके अलावा वुमेन, वुमेन के लिए जो स्पेशल सीट है उसके लिए भी भाई एमपी की वुमेन ही eligible है, यानी कि अगर आपके पास एमपी का डोमिसाइल है तो आप हर तरह के reservation के लिए eligible हो जाएंगे। MP POWER GENERATION COMPANY में बहुत सारी recruitment निकली हुई है, बहुत सारी पोस्ट निकली हुई है अकाउंट ऑफिसर की, JUNIOR ENGINEER प्लांट की। अकाउंट ऑफिसर की अगर मैं बात करूं तो 9 पोस्ट निकली हुई, जबकि JUNIOR ENGINEER प्लांट की कुल मिलाकर 55 पोस्ट, 55 पोस्ट निकली हुई, जिसमें अनरिजर्व है 28। JUNIOR ENGINEER मैकेनिकल के अंदर 33, 33 पोस्ट निकली हुई है, अनरिजर्व है 17। JUNIOR ENGINEER इलेक्ट्रिकल के अंदर 11 पोस्ट निकली हुई है, अनरिजर्व है 5। JUNIOR ENGINEER इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर 11 पोस्ट निकली हुई है, अनरिजर्व है 6। इसके लिए कौन कौन से ब्रांच वाले अप्लाई कर सकते हैं? B, B Tech, diploma, mechanical, electrical, electronics, instrumentation, electronics and telecommunication, E and E, यह सब ब्रांच वाले अप्लाई कर सकते हैं। BE BTech वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप BE BTech वाले हो, खाली BE BTech है, आपके पास DIPLOMA नहीं है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, और DIPLOMA है उसके ऊपर भी आपने पढ़ाई की हुई है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो JUNIOR ENGINEER प्लांट में मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर जो पोस्ट निकली है इसके लिए BE BTech वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, DIPLOMA वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा फीमेल के लिए कुछ पोस्ट रिजर्व रखी गई है, लेकिन भैया फीमेल है, अगर आप, अगर आप वुमेन है तो आपके पास होना चाहिए डोमिसाइल मध्य प्रदेश का। accounts officer के लिए 2 पोस्ट है, JUNIOR ENGINEER मैकेनिकल के लिए 11 है, इलेक्ट्रिकल के लिए है 4 और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए 2 पोस्ट है रिजर्व वुमेन के लिए। डोमिसाइल जैसा मैंने बताया वुमेन के पास एमपी का, अगर आप इस reservation में आना चाहते हैं तो एमपी का डोमिसाइल आपके पास होना चाहिए।
और अगर अभी आप फाइनल एग्जाम दिए हैं, अपना फाइनल ईयर में का एग्जाम दे चुके हैं, आप अपने रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, या फिर आप अपनी BE BTech या फिर DIPLOMA बस हो चुका है पूरा, कहीं पे एक बैक लगा था उस बैक का आप पेपर दे चुके हैं, वेट कर रहे हैं बस रिजल्ट का और पूरी उम्मीद है कि आप इस बार होने वाले हैं पास, तो आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बेसिकली अगर आप फाइनल ईयर का एग्जाम दे चुके हैं, फाइनल सेमेस्टर का एग्जाम दे चुके हैं, अपने रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं, तो आप बिल्कुल eligible है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और यह केस हर पोस्ट, जो भी पोस्ट है, चाहे वो accounts officer की पोस्ट हो, चाहे वो JUNIOR ENGINEER की पोस्ट हो, कोई भी पोस्ट के लिए ये एप्लीकेबल है। यानी कि आप इंडिया में कहीं से भी हो, अगर आप अभी परसुइंग कर रहे हो, अभी आप अपने फाइनल रिजल्ट का वेट कर रहे हो, तो आप अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद accounts officer की अगर मैं eligibility के बारे में बात करूं तो CA, MBA finance वाले या फिर PGDBM finance वाले बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। reservation जैसे मैंने बताया SC, ST, OBC सिर्फ MP वालों के लिए है। एज लिमिट की अगर मैं बात करूं तो भैया accounts officer के लिए एज लिमिट 21 से 40 साल रखी गई। अगर आप MP में रहते हैं, MP का डोमिसाइल है आपके पास, तो आपके लिए एज लिमिट 21 से 40 साल है accounts officer की पोस्ट के लिए। और अगर आप all over india से अप्लाई कर रहे हैं तो 21 से 28 साल एज लिमिट रखी गई है। 1/1/2019 तक आपकी उम्र 28 साल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए अगर आप MP से बिलोंग नहीं करते और accounts officer की पोस्ट के लिए अप्लाई करने वाले हैं। तो इसके अलावा JUNIOR ENGINEER के लिए एज लिमिट 18 से 40 साल रखी गई है MP वालों के लिए, और 18 से 25 साल रखी गई है अदर स्टेट्स वालों के लिए। 1/1/2019 तक भैया आपकी उम्र 18 से 25 साल के बीच होनी चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। Accounts officer के रूप में अगर आपका सिलेक्शन होता है तो स्टार्टिंग आपको छप्पन हजार एक सौ रुपए पर मंथ मिलेगा। JUNIOR ENGINEER के रूप में सिलेक्शन होता है तो स्टार्टिंग आपको बत्तीस हजार आठ सौ रुपए पर मंथ मिलेगा, plus TA, DA, HRA और जितने भी तरीके के अलाउंसेस मिलते हैं वह सब आपको मिल जाएंगे। अगर मैं ट्रेनिंग की बात करूं, अगर आपका सिलेक्शन होता है तो accounts officer के रूप में अगर आपकी ट्रेनिंग होती है तो 3 महीने की होगी, JUNIOR ENGINEER के रूप में ट्रेनिंग होती है तो 1 साल की ट्रेनिंग होगी। बॉन्ड भरवाया जाएगा आपसे, 5 साल का बॉन्ड भरवाया जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप भर सकते हैं। Accounts officer को 2 लाख का बॉन्ड है और JUNIOR ENGINEER के लिए 1 लाख का बॉन्ड है। सिलेक्शन written exam के बेसिस पर होने वाला है। Accounts officer के रिटन में 100 क्वेश्चन आने वाले हैं, 70% क्वेश्चन सब्जेक्टिव रहेंगे उसके सब्जेक्ट से रिलेटेड और 30% क्वेश्चन जनरल एप्टीट्यूड के होने वाले हैं। नेगेटिव मार्किंग नहीं रखी गई है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जबलपुर में होगा। और JUNIOR ENGINEER की बात करें तो 100 क्वेश्चन, 100 क्वेश्चन आने वाले हैं। 70 क्वेश्चन आपके ब्रांच से रिलेटेड होंगे, मैकेनिकल वाले तो मैकेनिकल से रिलेटेड 70 क्वेश्चन होंगे और 30 क्वेश्चन, 30 क्वेश्चन जनरल एप्टीट्यूड के होंगे। जबलपुर में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा अगर मेरिट लिस्ट में आपका नाम आता है तो। फॉर्म स्टार्ट हो रहा है 29/1/2019 और चलने वाला 28/2/2019 तक। फॉर्म भरने की फीस एक हजार रुपए रखी गई है जनरल वालों के लिए, जबकि SC ST वालों के लिए एट हंड्रेड रुपीज, आठ सौ रुपए फॉर्म भरने की फीस रखी गई है। और अगर मैं written exam के सेंटर के बारे में बात करूं तो भैया मध्य प्रदेश में ही आपको written exam के सेंटर मिलने वाले हैं। तो अगर आप all over india से अप्लाई करते हैं तो मध्य प्रदेश जाने के लिए आपको रेडी रहना पड़ेगा, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। इसके अलावा जो प्रोजेक्ट अफेक्टेड पर्सन है, जो MPPGCL के भैया जो प्रोजेक्ट में अफेक्ट हुए हैं, जिनका जमीन अमीन इन्होंने लिया हुआ है, तो उनको ज्यादा प्रायोरिटी दी जाएगी, उनको ज्यादा मौका मिलने वाला है। यहाँ पे सिलेक्शन में उनको सेलेक्ट होने को उनको ज्यादा मौका दिए जाने वाला है। इसके अलावा इसके अलावा अगर आप डिपार्टमेंटल वाले कैंडिडेट है, डिपार्टमेंटल वाले हैं तो भी आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो भाई लोग यही थी कुछ बातें जो आज मैं आपको बताना चाहता था। मुझे उम्मीद है कि आपको ये video पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो जरूर इसे लाइक करना, इसे शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ और उनको भी बता दो भाई मध्य प्रदेश में बढ़िया JUNIOR ENGINEER की पोस्ट निकली हुई है, साथ में फॉर्म भरता है, चलना पड़ेगा अपने को रिटर्न देने के लिए। और Mechanical Guru यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि मैं आपके लिए रोज ऐसी अच्छी अच्छी video लेके आता रहता हूँ। बहुत जल्दी हम लोग मिलेंगे भाई लोग। जय जवान जय किसान।